नमस्कार मैं हूँ आपके साथ काजोल चाहान और आप देख रहे हैं दिवे हिमाचल टीवी हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश के दिन भर के घटना करम की लेकिन पहले नजर हेडलाइन्स पर 31 मार्श को घोशित हो जाएगा नौन गोर्ड कक्ष्याओं का रिजर्ट 20 मार्श तक फाइनल एक्जाम विधायक प्रात्मिक्ता बैठके 28-29 को होंगी जन्मन्त की वज़ा से किया ग्या संशोधन कुफरी में घोडों की लीच से तयार होगी मिथेन गैस परशासन ने बनाई योजना बंजार के सिंध्वा में पानी समझ कर पी लिया तैजाव नौजवान की मौत प्रदेश में छोटे वहनों के हाथसो में वृधी साल 2020 में 500 से ज्यादा की मौत शिमला में पुरुन राजयत्व दिवस की खास तयारिया रिच पर आठ जीलों के डांसर दिखाएंगे दम बुख्यमंत्री ने राजमाता इना देवेश्वरी के निधन पर परिजनों के साथ समवेदनाएं की व्यक्त 24 को तयार रहें बारिश और बरफबारी के लिए 25 से खिलेगी धूप और अब खबरें विस्तार से जैसे जैसे कोविट काल गुजर रहा है सभी तरहा की गतिवीध्या तेजी से बढ़ने लगी है शिक्षा विभाग ने सभी स्कूलों को निर्देश दिये हैं कि 20 मार्श तक नौन बोर्ट क्लासिस के पेपर करवा लिये जाएं सरकारी स्कूलों में नौन बोर्ट कक्षाओं में पढ़ने वाले चात्रों की परिक्षाएं भी चल्द होने वाली हैं 31 मार्श को नान बोर्ट की सभी कक्षाओं का रिजल्ट घोशित कर दिया जाएगा। सभी स्कूलों में 20 मार्श तक एक्जाम करवाने को कहा गया है। बहली, 2, 3, 4, 6, 7 तक के चात्रों की परिक्षाएं ऑनलाइन ही करवाई जाएंगी। इसके अलावा विभाग ने फैसला लिया है कि नवीवा जमा एक कक्षा के पढ़ने वाले चात्रों की फाइनल परिक्षाएं स्कूलों में आकर ली जाएंगी। इसकी पूरी वैवस्था स्कूल परवंधन को ही करनी होगी। शिक्षा विभाग ने स्कूल शिक्षा बोड को नवीवा जमा एक कक्षा के चात्रों के लिए प्रशन पत्र तयार करने को कहा गया है। शिक्षा विभाग ने कहा है कि 31 मार्श तक सभी नॉन बोड कक्षाओं का रिजर्ट घोशित हो जाना चाहिए। ताकि बोड के चात्रों की परिक्षाओं को लेकर भी तैयारियां की जा सके। प्रदेश सरकार ने विधायक प्रात्मिक्ता बैठकों में कुछ फेर बदल किया है। आईए जानते हैं क्या है नया शचूल। तीस जन्वरी को प्रदेश में आयोजित होने वाले जन्मंच के दृष्टिगरत विधायक प्रात्मिक्ता बैठक में आँशिक संशोधन किया गया है। से शाम पांच बजे तक होंगी कांगरा और हमीरपूर जीलों के विधायकों के साथ बैठक 29 जनवरी को सुभाा साधे 10 बजे से डेट बजे तक होंगी इसके अलावा लाह yht की नार सोलन और शिमला जीलों के विधायकों की बैठक बात अब है दो बजे से साएं पांच बजे तक आयोजित की जाएंगी हिल्सक्विन शिमला के कुफरी में सौलानियों के वर्षों से सेवा कर रहे घोडों की लीद से अपरशासन ने मिथेन गैस का एक प्लांट शुरू करने की योजना बनाई है आईए देखते हैं ये रिपोर्ट परेटर नगरी कुफरी में घोडों की लीद से मिथेन गैस का प्लांट तयार किया जा रहा है यहां बाहरे राजों से काफी संख्या में सलानी पहुंचे हैं कुफरी में सलानी घुरसवारी करना पसंद करते हैं घोडो की लीद यहां वहां गिरने से लोगों को काफी परिशानिया आती थी। ऐसे में प्रिशासन ने अपते किया है कि कुफरी में घोडो की लीद से मिथेन गैस का प्लांट तैयार किया जाएगा। शिमला के डिसी आदित्य नेगी ने बताया कि इसके लिए टेंडर पर क्रिया पूरी की जा चुकी है। इसे गलती कहें या कुछ और मगर तैजाब से एक व्यक्ति की मौद जरूर हो गई। पानी समझ कर बंजार में एक आदमी तैजाब को पी गया। जानते हैं पूरा घटना ग्रम। बंजार उपमंडल के ग्राम पंचाइद मंगलौर के गाउं सिंधवास से एक 35 वर्षिय युवक की तैजाब पीने से मौत हो गई है। परिजनों ने हालत खराब होने पर उसे बंजार अस्पताल पहुँचाया। व्यक्ति अपने घर पर ही था और घर पर पानी की बॉतल समझ कर तैजाब पी गया। जब परिवार के सदस्यों को पता चला तो उसे बंजार अस्पताल लाया गया। डॉक्टरो द्वारा प्राथमिक उपचार के बाद उसे जिला अस्पताल रैफर किया गया था। हिमाचल प्रदेश में छोटे वहन ज्यादा दुरगटना ग्रस्त हो रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में मोटर साइकल स्कूटर के 1263 हाथसो में 313 लोगों की मौत हो गई। 2020 के दौरान लॉकडाउन के चलते प्रदेश में 3 महा तक सडकों पर कम ही संख्या में वहनों की आवाज जाही हुई थी। इस दौरान मोटर कार दुरगटनाओं में 323 लोगों ने अपनी जान कवाई है जबकि मोटर साइकल हाथसो में 249 लोगों की मौत हुई है। हिमाचल में पूर्न राजट्व दिवस मनाने को लेकर पूरी तयारियां की जा रही है। इसे कड़ी में इस बार 25 जनवरी को हिमाचल की संस्कृतिक और फोक डांस की माध्यम से दर्शाया जाएगा। इसी कड़ी में भाशा विभा की और से गेटी थेटर में लोक्मित्य सिखाया गया बताया जा रहा है कि हिमाचल के आथ जिलों के पोग डांसर रिज पर पहुँचने वाले खास महमानों का मनुरंजन करेंगे इसका रावा भाशा वं संस्कुति विभा की और से भी राजित वर दिवस पर मनमुहक छांकिया निकाली जाएंगी इन छांकियों की तैयारी भी जोरों से चल रही है गेला माचल के जहिए क्या क्या खासित है यहांपे टूरिस्ट इन पहुंचकर राजमाता इना दिवेश्वरी के निधन पर परिजनों से अपनी सवीतनाए व्यक्त की मुख्यमंत्री जैराम ठाकुने कुलू के रगुनात पूर पहुंचकर पूर्वसांसत महेश्वर सिंग की माता राज माता इना देवेश्वरी के निधन पर परिजनों से अपनी सवेदनाई व्यक्त की इना देवेश्वरी का हाल में ही निधन हो गया था शिक्षा मंत्री गोविन सिंग ठाकुर विधायक सुरेंद्र शौरी जिला भाजपा अध्यक्ष भीम सेन महासचीव अखिलेश कपूर राजय योजना बोड के सदस्य युवराज बोथ महेश्वर सिंग के पुत्र दानेश्वर वाहितेश्वर सिंग और पूर्व मंत्री द गरजन के साथ बारिश ओलावरिष्टी की चतावनी जारी की गई है मैदानी इलाकुस सहीद पहाडों पर भी गरजन के साथ ओला वरिष्टी होने का अलर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में 24 जनवरी को मौसम खराब रहेगा जबकि प्रदेश में 25 से 28 जनवरी तक धूप खिली रह सकती है शुकरवार को दिन भर बादल घिरे रहे दो पहरबार शीत लहर के कारण अधिक्तम तापमान में 1 से 60 डिग्री तक की भारी गिरावट दर्स की गई उना के अधिक्तम तापमान में सबसे ज़्यादा 60 डिग्री की गिरावट आई है इसके अलावा सुंदरनगर में 6, कांगरा में 5, हमीरपूर, चंबावा, डलहौजे में 4 डिग्री तक पारा गि पर बस और कार में भीशन भिड़त मामा भांजे सहीद चार लोगों की दर्थनाग मौद। मुख्य मंत्री ने भजन समराड नरेंदर चंचल के निधन पर शोक व्यक्त किया असी वर्षे गायक का शुकरवार सुभा नई दिली में निधन। शिक्षव विभाग में तीन डिप्टी डारेक्टर को मिली प्रमोशन, राजिश्वरी बत्ता, बलवंत सिंग और फौजा सिंग के नाम शामित। पंचायती राज चुनावों में धांदली को लेकर ठ्योग जीला परिशत तथा पंचाय समीती की मत गन्ना स्थगित। तो चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही हिमाचल प्रदेश के दिन भर की घटना करम से रूबरू होने के लिए देखते रहें दिवे हिमाचल टीवी